हेलो दोस्तों, welcome to my channel gardening with Chinu Minu. Friends, आज हम आपके लिए एक बहुत ही अच्छा और बहुत ही बढ़िया वीडियो लेकर के आए हुए हैं। जो वीडियो है फ्रेंड orchid के ऊपर है। आपके पास कोई भी orchid हो फ्रेंड, चाहे वो vanda orchid हो, चाहे वो फेरेनोप्सिस orchid हो, चाहे वो डेंड्रोबियम हो, चाहे कोई भी orchid हो, उसमें कई सारे बीमारी लगते हैं फ्रेंड। उस बीमारी के ऊपर हम आज वीडियो बना रहे हैं फ्रेंड। ये आप देख सकते हैं फ्रेंड, मेरे जो ये orchid में जो बीमारी लग रहा है फ्रेंड, ये दरअसल बैक्टीरियल इन्फेक्शन है फ्रेंड। orchid में ज़्यादातर बहुत ज़्यादा मात्रा में बैक्टीरियल इन्फेक्शन या फंगल इन्फेक्शन बहुत ज़्यादा मात्रा में लगता है फ्रेंड। तो मेरे इस प्लांट में दो तरीके का इन्फेक्शन हुआ है फ्रेंड, कुछ बैक्टीरियल इन्फेक्शन है और कुछ फंगल इन्फेक्शन है। मैंने जो अभी दिखाया फ्रेंड वो है बैक्टीरियल इन्फेक्शन, जहां पर सड़न सी हो जाती है और वो जगह थोड़ा सा दबने लगता है, तो वो बैक्टीरियल इन्फेक्शन है। फंगल इन्फेक्शन ये है फ्रेंड, आप देख सकते हो ये थोड़ा सा ब्लैक सा स्पॉट होता है और उसी ब्लैक स्पॉट से आपका पूरा पत्ता येलो पड़ जाता है, फैलता जाता है ब्रो, इस तरीके से ब्लैक ब्लैक स्पॉट होके वो बोलते हैं उसे फंगल इन्फेक्शन। ये दो इन्फेक्शन बहुत ही ज़्यादा मात्रा में आपके orchid पे लगता है और पूरे orchid को ये बर्बाद कर देता है फ्रेंड। पूरे orchid का जो येलो लीफ बन जाता है और ये क्राउन रीजन में भी लगता है और स्टेम रीजन में भी लगता है, रूट पे लगता है। आप कहीं पे भी इस टाइप का जो डिजीज़ है वो आपको देखने को मिलेगा। ये देखिए, ये रूट के अंदर भी थोड़ा थोड़ा सा जो ब्लैक ब्लैक एरिया है फ्रेंड, वहाँ पर भी मेरा जो orchid में थोड़ा सा लग गया है फ्रेंड फंगल इन्फेक्शन। तो इस वीडियो में हम पूरा डिटेल्स जानेंगे फ्रेंड कि इस तरीके से हम orchid पे अगर फंगल इन्फेक्शन हो जाती है तो उस तरीके से किस तरीके से उसे केयर की जाती है और किस तरीके से उसे दूर किया जाता है और बैक्टीरियल इन्फेक्शन फंगल इन्फेक्शन से किस तरीके से orchid को दूर रखा जाता है। तो फ्रेंड, अगर आप मेरे वीडियो में नए हो तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और नोटिफिकेशन बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए फ्रेंड, क्योंकि मैं इसी टाइप के बहुत सारे प्लांट रिलेटेड वीडियो लाता रहता हूँ। फ्रेंड्स, सबसे पहले आप एक सिकेटियर लीजिए जिसमें बहुत ही तेज़ धार होना चाहिए और उसको सबसे पहले सैनिटाइज कीजिए। किसी सैनिटाइज़र से या अल्कोहल से आप इसे सैनिटाइज कर लीजिए, क्योंकि इसमें भी बहुत सारे फंगस और बैक्टीरिया होंगे। और उसके बाद फ्रेंड, आप जो भी पत्ता अफेक्टेड है उस पत्ते को पूरी तरीके से किन रीजन से वो अफेक्टेड है, किस रीजन से अफेक्टेड है, उस रीजन के नीचे से आपको पूरी तरीके से वो पत्ते को हटा लेना है। कुछ इस तरीके से हटा लेने से होता क्या है फ्रेंड, वो ये इन्फेक्शन और ज़्यादा नहीं फैल सकता और बाहर तक नहीं फैल सकता। ये जो बैक्टीरियल इन्फेक्शन है फ्रेंड, आप ये देख सकते हैं, ये दरअसल बैक्टीरियल इन्फेक्शन है जहाँ पर दबने लगता है। तो इस तरीके से आपको सारा पत्ता हटा लेना है। फ्रेंड्स, रूट रीजन में भी देखोगे फ्रेंड कि कौन सा कौन सा रूट आपका सूख चुका है और कौन सा कौन सा रूट आपका बैक्टीरियल इन्फेक्शन या फंगल इन्फेक्शन से सड़न हो चुका है, तो उस रूट को भी आपको अच्छे से काट के निकाल के फेंक लेना है फ्रेंड। तो धीरे से आप किसी साफ नाइफ से उसे भी सैनिटाइज कर लेना है फ्रेंड। और इस तरीके से सारा रूट जो अफेक्टेड रूट है उसे भी काट कर हटा लेना है फ्रेंड। तो इस तरीके से हटा लेने से होता क्या है फ्रेंड, ये इन्फेक्शन ज़्यादा देर तक और ज़्यादा फैल नहीं सकता है। तो ये आप देख सकते हैं फ्रेंड किस तरीके से पूरे रूट को फंगल इन्फेक्शन ने जकड़ लिया है। तो इस तरीके से सारा रूट और जो भी पत्ता अफेक्टेड है उसे आपको प्लांट से पूरी तरीके से अलग कर देना है फ्रेंड। उसके बाद फ्रेंड आप किसी स्प्रेयर में या किसी बोतल में एक लीटर आप पानी लीजिए, उसमें कुछ दो ग्राम के करीब ये वाला जो बाविस्टिन या कोई भी आपका फंगिसाइड आपके घर में है उस फंगिसाइड को कुछ दो ग्राम के करीब एक लीटर पानी में आप मिला लीजिए और अच्छे से इसे घोल लीजिए। और सारे प्लांट को पूरे ऊपर से नीचे से जो प्लांट होता है ऊपर से नीचे तक पूरे रूट रीजन में, लीफ रीजन में, क्राउन रीजन में, कोई भी रीजन आपको छोड़ना नहीं है और पूरे प्लांट को इससे नहला देना है फ्रेंड। आपको ये प्रोसेस दरअसल आपको एक वीक के बाद एक वीक आपको पूरे एक हफ्ते में एक बार ही करना है फ्रेंड। हफ्ते में एक बार जब तक कि इन्फेक्शन आपका लगा हुआ है वो कम नहीं जाता है तो इस तरीके से आपको पूरे प्लांट को इस तरीके से धो देना है फ्रेंड। अगर आप इन्फेक्शन ज़्यादा है फ्रेंड तो आप हाइड्रोजन पेरोक्साइड का भी यूज कर सकते हो फ्रेंड। जो हाइड्रोजन पेरोक्साइड आता है फ्रेंड, आपको कुछ तीन एम एल के करीब आपको एक लीटर पानी में मिला लेना है फ्रेंड। एक लीटर पानी में मिला के आपको हफ्ते में एक बार भी ये वाला एक बार स्प्रे करना है, फंगिसाइड एक बार स्प्रे करना है और हाइड्रोजन पेरोक्साइड भी एक बार आपको पूरे प्लांट में स्प्रे कर देना है। तो इस तरीके से आपका प्लांट में येलो लीफ नहीं होगा, सड़न नहीं होगा और प्लांट अच्छे से ग्रो करने लगेगा फ्रेंड। तो आप इस तरीके से आपके प्लांट को केयर कीजिए फ्रेंड। आपके पास कोई भी orchid हो, ये बीमारी दरअसल सारे orchid में लगता है। मेरा वाला जो है ये vanda orchid है फ्रेंड, लेकिन आपका डेंड्रोबियम फैलेनोपाइसिस कोई भी orchid हो, आपके orchid में ये वाला बीमारी लग रहा होगा। तो इस तरीके से आप उसे केयर कर सकते हो फ्रेंड। तो वीडियो आपको कैसा लगा फ्रेंड मुझे कमेंट में ज़रूर बताइएगा। अगर अच्छा लगा हो तो मेरे वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और इस चैनल को फ्रेंड सब्सक्राइब कर लीजिए फ्रेंड, क्योंकि मैं इसी टाइप के बहुत सारे प्लांट रिलेटेड और gardening रिलेटेड वीडियो आपके लिए रोजाना लाता रहता हूँ। Thank you.